सबसे पहली चीज़ ये है कि जब भी आप AI news के साथ आप लिंक रखना चाहते हैं ख़ुद को, तो कुछ न्यूज़ लेटर हैं जहाँ पे आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और ये न्यूज़ लेटर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये तजर्बे के साथ ही पता चलता है because I was in a community in Germany जहाँ पे ये चीज़ें मुझे पता चली and I am now giving it to you. तो स्क्रीन मैं आपके सामने शेयर करता हूँ, उसके अंदर अगर आप जाएंगे तो गूगल पे जाके आप सिंपली अगर लिखें, यहाँ पे गूगल में ओपन करता हूँ, यहाँ पे पहला जो न्यूज़ लेटर है जो मेरा फेवरेट है that is alpha signal newsletter, ठीक है। ये alpha signal का न्यूज़ लेटर है, आप इस न्यूज़ लेटर पे सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपने अपना बेस्ट ईमेल देना है और वहाँ पे आपको उसकी समरी मिलती जाएगी और ये न्यूज़ लेटर आपको बाय ईमेल मिलता है। आज का दौर ये है कि आप जब तक ईमेल को यूज़ नहीं करेंगे यू विल नॉट अंडरस्टैंड कि क्या चल रहा है दुनिया के अंदर, ठीक है। तो ईमेल यूज़ करना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो गिनी जाती है। alpha signal, ठीक हो गया, यहाँ तक आपको सही लग गई समझ। alpha signal के बाद जो दूसरा है वो है रन डाउन AI. गूगल पे जाता हूँ मैं पहले, गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखता हूँ रन डाउन AI. ये है जो दूसरा न्यूज़ लेटर, आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऑफकोर्स यहाँ पे ईमेल देंगे and then it will be super easy for you कि आप किस तरीके से, और ये आपको रोज़ाना की बेसिस पे या हर तीसरे दिन की बेस पे आपको देते हैं न्यूज़ लेटर, और ऑफ कोर्स पेड भी होता है ये कि कोई लोग अपनी सर्विसेज को भी भिजवाते हैं, लेकिन ओपन AI, चैट जीपीटी जो बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं उनका फ्री में यहाँ पे मिलता है। फिर आपके पास जो एक और न्यूज़ लेटर है that is deep learning.ai का, deep learning.ai। ये बेसिकली ये वाला जो न्यूज़ लेटर है ये एंड्रयू एनजी जो AI के बाबा AI गिने जाते हैं, AI का कोर्सेरा के फाउंडर भी हैं और उन्होंने ये स्टार्ट किया deep learning.ai। इनके कई कोर्सेज भी हैं AI के ऊपर, आप अगर अंग्रेज़ी के फ़ैन हैं तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं। एंड यूजुअली जब मेरे पास टाइम होता है ऑल्सो वॉच दीज थिंग्स, और यहाँ से भी आप न्यूज़ लेटर को देख सकते हैं। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, alpha signal, rundown AI and deep learning.ai का न्यूज़ लेटर। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने तीन ही क्यों बताए हैं, इसकी रीज़न ये है कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी काम ख़राब करती है, ठीक है। सो इससे बेहतर है अच्छी और खालिस इन्फॉर्मेशन आपको मिले। मेरे पास कई न्यूज़ लेटर मैंने अपडेट किए हुए हैं, लेकिन I won't recommend you to have the same thing, क्योंकि मेरा सारा दिन का यही काम है। आप में से अगर कोई लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे then I can create that. चौथा बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप codanics के यूट्यूब चैनल पे जो हमारी AI news आती हैं उनको ज़रूर देखा करें। जैसे रिसेंटली मैंने एक AI news जो है यहाँ पे डाली कल, अगर आप वीडियोस में जाएंगे, so this is the one.
पांच जो बेस मेजर AI news है मैंने यहाँ पे दी हैं, ठीक है। और यही नहीं, मैं रील्स की बेसिस पे भी आपको बता रहा होता हूँ कि किस तरीके से नई AI news है, बड़े देसी अंदाज से AI एजेंट्स क्या होते हैं और ओपन AI क्या कर रही है, एंड अपकमिंग AI news भी हैं। एंड ऑफ कोर्स जो हमारे पॉडकास्ट होते हैं उनके अंदर भी हम यही बात करते हैं कि दुनिया में इस वक्त चल क्या रहा है। और अगर आपने रिसेंट हमारा पॉडकास्ट देखा हो ये वाला ज़ीशान भाई के साथ, that's one of the best podcast I would say. किया ही मैंने एक है ऐसा अभी तक data science के अंदर, बाकी रिसर्च के अंदर तो मैंने किए हुए हैं। It was one of the best podcast I would say. और पाँच दिनों के अंदर तकरीबन चौबीस हज़ार से ज़्यादा लोग इसे देख चुके हैं एंड एक्चुअली लोगों ने अच्छा खासा सुना हुआ है। So it's a big thing. फिर इसके अलावा अगली जो चीज़ है, आप मुझे नहीं पता पाकिस्तान में ट्विटर चलता है नहीं चलता, जिसे एक्स बोला जाता है, इस पे आप उन लोगों को फॉलो करें जो लोग बेसिकली आपके सिस्टम के साथ अटैच हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आप मुझे फॉलो करते हैं, मैं AI news बहुत शेयर करता हूँ, ठीक है, और आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। इस तरह जो जब आप मुझे फॉलो करेंगे, ऑफ कोर्स जो मैंने AI news शेयर करूँगा आपको वो भी मिलते जाएंगे टैग्स वगैरह, आप उनको फॉलो करते जाएंगे। फिर आहिस्ता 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 आपकी कम्युनिटी बिल्ड होगी। इसी तरह लिंक्डइन के ऊपर है डिफरेंट लोग हैं हाई लेवल के, जैसे एंड्रयू एनजी बजाते खुद वहाँ पे बैठे हुए हैं। जिन लोगों को नोबल प्राइज़ मिला है वो खुद लिंक्डइन पे बैठे हैं, ट्विटर पे बैठे हैं। ये जो बीकर हैं, हैसबीस हैं या गूगल डीप माइंड के लोग हैं, ज़ीशान भाई खुद बैठे हुए हैं फेसबुक पे भी और लिंक्डइन पे भी या ट्विटर पे भी। आप इन लोगों को फॉलो करें, उनसे क्या होता है कि आपको अच्छे कॉन्सेप्ट मिलना स्टार्ट कर देते हैं। पाकिस्तान में नहीं चलता ट्विटर, आई नो, लेकिन ओपेरा ब्राउज़र को यूज़ करके आप उनका फ्री वाला वीपीएन यूज़ कर सकते हैं। You don't need to pay anything. Opera browser होता है, ओपेरा अगर आपको पता है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। Let me show you if I can share the screen again. तो yes this one, okay. So Opera browser के अंदर क्या होता है, अगर आप ओपेरा ब्राउज़र इसके ऊपर जाएंगे ना, इसको डाउनलोड कर लें, तो आपके पास एक लेफ़्ट साइड के ऊपर वीपीएन आ जाता है। आप यहाँ पे लिख भी देना कि वीपीएन इसका कैसे यूज़ करना है, तो आप डायरेक्टली यूएसए के साथ कनेक्ट हो जाएंगे एंड then या किसी और कंट्री के साथ, तो आपको ट्विटर क्या हर एक चीज़ जो बैंड है पाकिस्तान के अंदर या डिफरेंट चाइना में भी बैन है अक्सर औकात, और इसी तरीके से सऊदीया और डिफरेंट यूएईज़ के अंदर भी कुछ चीज़ें बैन है, तो आप वीपीएन से इसे यूज़ कर सकते हैं। This is free of cost. ठीक हो गया जी। यहाँ से आपको AI की न्यूज़ बहुत कमाल की मिल जाएंगी।